हे हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं सब? तो चलिए आज फिर एक बार से आप लोगों का सभी का Steel Tube Tech Service की मैकेनिकल पाठशाला में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज का जो टॉपिक है मेरा वो है कि steel coil की लेंथ कैसे निकालते हैं। लास्ट में हमने लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था steel coil का वेट कैसे निकालते हैं। आज हम आपको बताएंगे अगर कॉइल फॉर्म में है, अगर आपको उसकी लेंथ निकालना है, सपोज करो ट्वेंटी टन की कॉइल है या टेन टन की कॉइल है, तो उसका अगर कोई पूछे आपसे कि बीस टन की कॉइल का टू एम एम थिकनेस है तो आपकी लंबाई कितनी होगी, अगर उसको सी टी एल करेंगे कट टू लेंथ में तो कितनी लेंथ आएगी, कितने मीटर लेंथ आएगी। तो आज उस टॉपिक पे हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो चलिए let start Steel Tube Tech Service. तो आज ये, ये हमारी कॉयल है। कॉयल हमारी कैसे होती है, कॉइल फॉर्म में राउंड कॉयल होती है और O D, I D and width, width भी अलग-अलग आती है हमारी, हज़ार एम एम आती है, बारह सौ पचास आती है, नाइन हंड्रेड आती है, पंद्रह सौ आती है, तेरह सौ बीस आती है, अलग-अलग विड्थ में। बट स्टैंडर्ड जो है one metre and twelve, twelve fifty रहता है नॉर्मली स्टैंडर्ड जो होता है। तो हाँ, वन मीटर के और ट्वेल्व फिफ्टी का। तो अब हम आपको तीन तरह से बताएंगे आज जो है कि लेंथ निकालने के तीन तरीके बताएंगे, तीन फार्मूले बताएंगे। पहला हमारा है कि ये Y, volume equal to mass बटे डेंसिटी, हम स्टील का बता रहे हैं। अब हमको क्या करना है, लेंथ निकालना है। तो वॉल्यूम का आपको पता है कि वॉल्यूम इक्वल टू होता है length into width into thickness equal to mass. अब ये मेरी कॉयल है, ये कॉयल सपोज करो ट्वेंटी टन की कॉयल है, तो मास कितना हो गया, ट्वेंटी टन है, ट्वेंटी टन का ट्वेंटी थाउजेंड के जी हो गया, ठीक है। ये टन है अगर के जी में, डिवाइड बाय डेंसिटी आपको स्टील का पता है seven eight five zero K G metre cube. अब हमको लेंथ निकालना है, ठीक है, और विड्थ, और तो लेंथ इक्वल टू हो जाएगा हमारा ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, divide by seven eight five zero into width into thickness. Okay, अब हमारा विड्थ मालूम है कितना विड्थ है हमारा, एक हज़ार एम एम है, मतलब वन मीटर है, तो वन मीटर ये divide by seven eight five zero into width one metre into thickness कितना है, थिकनेस हमारा है two M M, thickness is two M M. तो टू एम एम को हम मीटर में करेंगे तो कितना हो जाएगा, पॉइंट जीरो जीरो टू मीटर हो गया, ठीक है, ये आ गया। तो अब हमारा आएगा लेंथ, तो अब ये मेरा मीटर में है, ये मीटर में, ये मीटर, तीनों यूनिट मीटर में हो गई। अब इसको अब कैलकुलेट करके जब इसको निकालेंगे तो लेंथ इक्वल टू हो जाएगा हमारा वन टू सेवन थ्री मीटर। इसका मतलब ये हुआ कि अगर 20 टन की कॉयल है, टू एम एम थिकनेस है जिस, तो उसका जो हमारा लेंथ है, स्ट्रिप की लेंथ है वो बारह सौ तिहत्तर मीटर लेंथ आएगी, बारह सौ तिहत्तर मीटर लेंथ आएगी। तो ये तो हो गया हमारा नंबर एक। सेकंड, सेकंड कैसे निकालेंगे? लेंथ इक्वल टू, दूसरा जो है length, length is equal to, length is equal to आपका फार्मूला होता है एरिया, एरिया अपॉन थिकनेस, ये फार्मूला है। अब आपको एरिया क्या है, एरिया किसका निकालना है, एरिया इसका निकालना है, कॉयल का। कॉयल का एरिया कैसे निकालेंगे? कॉयल के में एक ओडी है, ये ओडी है, ये आईडी है और ये थिकनेस है। तो एरिया, पहले एरिया निकालेंगे तो pi by four O D square minus I D square into T, O D square into I D square divide by thickness, pi length equal to area divide by thickness. तो area pi by four D square, तो pi D square is O D into I D, O D square minus I D square divide by T. तो ओ डी आप, ओ डी आपका ये है, I D आपका ये फाइव हंड्रेड है, ठीक है, टी थिकनेस ही दो एम एम, एम एम को जो है इसको आप मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये आपका थिकनेस हो जाएगा zero point zero zero two. Okay, इसको जब फिर इसको भी सब कैलकुलेट करेंगे तो आपका लेंथ इक्वल टू आ जाएगा हमारा one two one two seven three metre. दूसरा तरीका यह है, पहला हमने ऐसे निकाला था कि वॉल्यूम इक्वल टू मास बटे डेंसिटी, सेकंड जो है हमने निकाला length equal to area upon thickness. Third एक है जो मोटे थिकनेस के होते हैं, जैसे आप सपोज करो पाँच एम एम सात एम एम की कॉयल है जिसमें हम नंबर ऑफ टर्न्स जो है काउंट कर सकें, फिर उस वो थर्ड जो है थर्ड उस, उसमें एप्लीकेबल होता है, अप्रॉक्स आता है उसका लेंथ। थर्ड होता है length is equal to mean dia, mean dia of coil into pi into number of turn. Okay, number of turn, ये जो इसके टर्न होते हैं कॉयल के टर्न होते हैं, तो पतले में आपको काउंट नहीं कर पाएँगे, बट जो तीन एम एम पाँच एम सात एम एम थिकनेस है तो उसमें आप टर्न कर उसको गिन सकते हैं। तो आपको मीन डाया, मीन डाया कैसे निकलेगा? मीन डाया जो है ओडी O D plus I D divide by two, ये हमारा मीन डाई आ जाएगा। अब इसको जो है 3.14 से मल्टीप्लाई करिए और ये turn, number of turn, number of turn आपको गिनती करना पड़ेगा। One two three four five six जितने भी टर्न है, ये फिफ्टी है, सिक्सटी है, सपोज करो फिफ्टी है तो यहाँ फिफ्टी से मल्टीप्लाई करिए, जो आंसर आएगा ये मीटर आ जाएगा और ये अप्रॉक्स आएगा, क्योंकि इसमें काउंटिंग में मिस्टेक भी हो सकता है। मान लीजिए आपने दो टर्न काउंटिंग कम किया तो उसी हिसाब से लंबाई कम आ जाएगी। तो आज ये आपको तीन तरीके से हम किसी भी कॉयल का जो है लेंथ निकाल सकते हैं। कॉयल का हमारा ओडी पता रहता है, आईडी मालूम रहता है, थिकनेस मालूम रहती है और उस विड्थ कितना है ये मालूम रहता है। तो पहला हमारा वॉल्यूम मास बटे डेंसिटी, मास हमारा जो है वेट है, कितने कॉयल टन की बात है ये निकाल लिया। इससे निकालने के बाद सेकंड हमारा निकाला एरिया बटे थिकनेस, तो area pi by four D square O D square minus I D square divide by T करेंगे फिर आएगा। थर्ड जो है mean dia of coil into pi into number of turns. तो ऐसा करके आप तीनों में से निकालेंगे सेम आएगा, कोई भी एक जो आपको आसान लगे आसान उससे आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम आपको बताने वाले हैं, नेक्स्ट टॉपिक रहेगा हमारा अब कल का गेज और थिकनेस का, तो वो मैं आपको बताऊंगा। Okay, thank you.